जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री वैभव लक्षमी ब्रत का था और ये कथा इस वरकार है कमला वेहज शुशील और संतोसी प्रवर्ती की स्तरी थी वैभगवान मिश्नु की सची भगती अपने पती सोहनलाल के साथ गाउं में रहते उसने और उसके परिवार ने सधा दुख ही झेले थे तब पती पत्नी ने आपस में सलहा की और अपने बच्चों को लेकर एक बड़े शहर में आ गए शहर में आकर सोहनलाल ने एक धावा खोल दिया जिससे अच्छी आमदनी होने लगी यह सब श्री नाराने जी की ही किरपा का फल था जो कमला के आराध्य थे सब कुछ ठीठाक चल रहा था मगर कमला को एक ही दुख था कि ज्यों ज्यों उसके घर में धन बढ़ता जा रहा था त्यों ते उसके पती की लालसा भी बढ़ती जा रही थी उसने अपने कमाय धन को जुए सट्टे और लाट्रियों में लगाना शुरू कर दिया था कमला अपने पती की लालची परवर्टी से डरा करती थी मौके बे मौके वह उसे समझा थी मगर सोहन लाल पर उसके समझाने का कोई असर नहीं होता था वह कहता तुम पागल हो कमला अरे इतने बड़े शहर में आकर भी हमने कोठी कार नहीं बनाई तो धिक कार है हमें गाउं छोड़ने पर जब इश्वर की किरपा होगी तो वह इसी काम में इतनी बरकत दे देंगे कि हम यह सब बना और खरीद लेंगे कमला कहती इश्वर क्या किरपा करेगा करंबीर अपने बल पर ही यह सब प्राप्त करते हैं सोहनला एंकार भरी बाते करता और कमला मन मसोस कर रह जाती सोहनला के कदम दिन बदिन बहकते चले गए उसे जब भी जुए सट्टे यह लाटरी में नुकसान होता हुए साराप पी कर आता इस परकार उसका धान अपने धंदे की तरफ से हटता चला गया जो डावा कल तक फायदे में चल रहा था वह धीरे धीरे नुकसान देने लगा इसी गम में कभी कभी सोहनलाल दिन में भी शराब पी लेता था जिस कारण उसकी दुकान पर ग्रहकों का आना और भी कम हो गया इस पर भी सोहनलाल को कोई समझ नहीं आये वह विक्री के पैसों से जुए या लौटरी खेल लेता और शराब पी लेता घर में पैसा देना उसने बिल्कुल बंद कर दिया कमला पैसों का जिकर करती तो वह काम मंदा होने का बहाना बना देता धावे का सारा समान एक दुकान से उधार आता था जब दुकानदार को उसके जुए किलत और शराब पीने का पता चला तो उसने भी उधार देना बंद कर दिया धावे के कारीगर भी पैसा ना मिलने के कारण काम छोड़कर चले गए नतिजा यह हुआ कि धावे में ताला पड़ गया अब तो घर में फाका होने लगा उसी ने भी नजरे फिर ली आकिर कोई कब तक किसी पर दया कर सकता है रात होने पर बच्चे भूख से बिलख बिलख कर सो गए नशे में दुथ सोहनलाल भी आकर सो गया और बैचारी कमला घर में बने मंदिर के सामने बैटी रात भर आसु बहाती रही उसका फिर दय बार-बार कह रहा था कि हे नाराण जी यह मुझे किस पाप की सजा दे रहे हैं आप पर भू मेरे परिबार पर आई संकट को टालो आज मेरे बच्चे भूख से बिलखते हुए ही सो गए मेरा पती पत्वरस्ट हो चुका है हे लक्षमी पती रक्षा करो मेरे पती को सद्धुद्धी दो इसी प्रकारविंती करते वह कब सो गए उसे स्वैम ही पता नहीं चला सुबह जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि बच्चे सोए पड़े हैं पती नहाद हो रहा है कमला उसकी नजरें मिली तो उसने सिर जुका लिया फिर कपड़े पहन कर खामोसी से बाहर चला गया कमला हाथ मुधो कर फिर से अपने नारण जी के मंदिर के सामने जा बैटी चहरा गुटनों पर टिका लिया और सोचने लगी कि क्या करूँ बचे उटकर नाश्ता मांगेंगे तो क्या जवाब दूँगी तभी दरवाजे पर दस्तक हुई सैमो को इसी भे दरवाजे तक पहुची और दरवाजा खोला तो देखा कि एक साधू को अपने सामने खड़ा पाया कुछ विक्षा दे बेटी साधू ने का बाबा मेरे घर में तो अन्ने का एक भी दाना नहीं है पास में एक फोटी कौड़ी तक नहीं है आपको क्या दूँ कहकर वह रो पड़ी बेटी तेरे घर में धन पड़ा है अब तू दुखी है साधू ने का धन मेरे घर में बाबा अब क्यों मुझे अभागी का उपहास कर रहे हैं मैं सच कह रहा हूँ बेटी अपने घर की दिवार पर टंगी नहरण जी की तस्विर के पीछे देख मा तिरा पुराना बटवा पड़ा है जिसमें कुछ धन है और सुन यदि बच्चों को पिता से कुछ लेना हो तो उसे मा को मनाना चाहिए मा स्वैम पिता को मना लेती है साधू ने अपने जोले में से एक पुस्तक निकाल कर कहा यह है मा बैभवलक्षमी की ब्रत कथा की पुस्तक है तू मा लक्षमी की सरण में चली जा मा तुझे अवश्य ही किरपा करेगी और तेरा धन धानने से घर भर जाएगा मा बैभवलक्षमी की पुस्तक हाथ में आते ही कमला के शरीर में जैसे नहीं शक्ति भराई वे बोली बाबा क्या सचमुछ मा बैभवलक्षमी मेरी दरिता दूर कर देगी बेटी जहां बैवेव लक्षमी की किरपा होती है वहां दुख तरिता निवाश नहीं करती तू पुस्तक में लिखी विधी के अनुसार मा का वृत कर तेरा उधार होगा नारायन नारायन कमला तो अपनी सारी सुध भूत भूल कर पुस्तर के प्रिष्ट पलटने लगी अचानक उसके मन में आया कि यदि घर में धन है तो बाबा को खाली हाथ नहीं भीजना चाहिए मैं अभी उन्हें कुछ दे देती हूँ ऐसा सोचकर जैसे इसने नचने उठाई तो अवाक रह गई अभी चन भर पहले ही तो सादू वाबा उसके सामने खड़े थे मगर अब तो वहाँ दूर दूर तक उनका पता नहीं था मगर नारायन नाराण के शब्द अभी उनके कानों में गूंज रहे थे कमला हत्प्रद सी रहे गई तो क्या नाराण जी मेरे नाराण का संदेश लेकर आये थे जरूर यही बात है सोचती हुई कमला तेजी से पलटकर भीतर आई और दिवार पर टंगी नाराण जी की तस्वीर के बीछे देखा तो सचमच वहाँ एक पुराना परस पड़ा था कमला ने उसे खोल कर देखा उसमें सौ सो के पाँच नोट निकले खुसी के मारे उसके चेहरा दमकने लगा एक नया उत्सा और फुर्ती आ गई उसके शरीर में जल्दी जल्दी इसने स्नान किया और पुस्तक पढ़ने बैट गए पुस्तक में सबसे पहले उसने बरत के नयम पढ़े और यह पढ़कर तो उसकी खुसी का ठिकाना ही ना रहा मा बैवलक्षमी का वरत शुकरवार से आरम किया जाता है यह सयोग ही था कि उस दिन शुकरवार ही था उसने स्नानादी से निर्वित होकर नाराण जी के सामने ही संकल्प लिया कि वह मा बैवलक्षमी के 21 वरत करेगी उसके बाद वह बाजार गई और खाने पीना और पूजा का सामान लेकर आ गई उसने बच्चों को जगा कर उन्हें नहला धुला कर नाश्टा दिया और फिर मा बैवलक्षमी बरत कथा कि पुस्तक में लिखे नियमों के अनुसार बरत किया सारा दिर में जै मा बैभुलक्षमी जै मा बैभुलक्षमी का जाप करती रही शाम के समय उसने विदिवत मा का पूजन किया और प्रात्ना की हे मा नारण जी की आगया से मैंने आज आपकी शरन ली है मेरी मनोती पूर्ण करना मा मैं के वल इतना चाहती हूं कि मेरे पती को सदबुद्धी आए वे सभी दुर्गुणों को त्याकर फिर से सदमाग पचलते वे अपना काम करे जै मां बैभुलक्ष्मी जै मां बैभुलक्ष्मी ब्रत कधा कहकर उसने बच्चों को चूर्मा का परसाद दिया अपने आस पुड़ोस में बाटा फिर पती के इंजार में पलगे विछाकर बैठ गई रात आट वज़े उसका पती आया कमला को यह देकर सुकत आशर हुआ कि आज वह नशे में नहीं था कमला आस तो चमतकार हो गया इश्वर की करपासे कल से ही मेरा ढावा फिर से चालू हो जाएगा आज लाला ने स्वैम बुला कर कहा कि यदि मैं शराव और जुए की लगा छोड़ दू तो वह मुझे फिर से आटा दाल आदी उधार दे देगा और कमला मैंने आस से ही कसम खाली कि मैं जीवन में कभी भी सराव और जुएत की दरव नहीं देखूंगा यह सब तुमारे शुप कर्मों का ही चमतकार है नहीं स्वामी यह सब मा बैवलक्षमी का चमतकार है मा बैवलक्षमी का चमतकार हा स्वामी अब हम सब मा बैवलक्षमी की शरण में हैं आज मैंने मा बैवलक्षमी का व्रत रखा है मा बैवलक्षमी की सभी का मनों कामनाई पूर्ण करती है एक बार मा जिससे प्रशन हो जाती है उसके जीवन में कभी भी दुख और डड़िता की छाया नहीं पड़ती मगर तुम्हें यह सब बताया किसने मेरा मन रुमान्चित हो रहा है कमला मुझे सब कुछ बताओ आओ स्वामी आओ आप भी पहले मा का आशिरवाद ले कमला उसे मंदिर के समी पले गई एक चौकी पर श्रीयंत्र के समक्ष मां बहुलक्षमी की जोट अभी भी जल रही थी और जल के पात में रखी कटोरी में घर का आखरी गहना कमला की नाख के सोने का कील पड़ा था सोहनलाल जैसे ही माता की जोट के समक्ष आया उसकी आखों से अबिर अशुधरा बहन इकली और हाँ जोटकर वै बोला हे मां बहुलक्षमी मैं लोब में फसकर पत ब्रस्ट हो गया था मेरा मैं बिना मेहनत किये धेर सारी दौलत पा लेना चाहता था मैं समझ गया कि मां आपने मुझे मेरे लालच का ही डंड़ दिया है हे मां अब मैं अपने परिवार सहीत आपकी शरण में हूँ हमारा उधार करो हे मां मैं आज से ही संकल्प करता हूँ कि अपनी पतने के साथ आपके वरत को करूँगा फिर दोनों ने मिलकर मां बेफोलक्षमी का प्रसाद गहरें किया दूसरे दिन सोहनलाल ने अपने दुकान को ज़ाड़ कोच कर साथ किया और उसके पुराने कारिगार भी वापस आ गए और दोपैर होते होते डावा पहले की भाती चलने लगा इसके बाद जब शुकरवार आया तो पती पती ने मिलकर मां बेफोलक्षमी का वरत किया इस एक सब्ता में सोहनलाल के घर की इस्थिती तेजी से सुधरने लगी अब सोहनलाल ने लोग लालच त्याकर सब कुछ मां की मर्जी पर छोड़ दिया इसी परकार एक इसमा शुकरवार आया तो दोनों ने अपने सगे समंदियों को बुला कर कथा कही साथ करन्याओं का पूजन कर उन्हें भोजन कराया और उन्हें बेफोलक्षमी वरत कर दा की एक एक पुस्तक भेट की इसके अत्रिक उन्होंने 101 प्रतियां सभी सरधालों में भी बाटी उसी दिन उन्होंने संकल्प लिया कि हम उमर घर निशकाम भाव से मां बैवलक्षमी का वरत करते रहेंगे बोलो मां बैवलक्षमी की जै कथा के बाद मां से इस परकार प्रातना करनी चाहिए हे मां जिस परकार आपने कमला के मन की मुराद पूरी की ऐसे ही मेरे और सभी भक्तों की मन की मुरादें पूरी करना अपनी शरण में आय की रक्षा करना सबको सुक्समर्धी धन धान और संतान देना और इस परकार बैवलक्षमी की वरत कथा समाब्थ होई